दोस्तों नमस्कार, कर्नल अजय CEO Ajayastromoneyguru first global astro finance digital channel से आपसे मुखातिब होता हूँ। आज सत्ताईस जुलाई सन 2023। दोस्तों Ajayastromoneyguru देश का पहला चैनल है जो 42 commodities पर लगातार अपडेट विश्लेषण आप तक प्रदान करते हैं तथा हम वर्तमान ही नहीं भविष्य का भी करते हैं सटीक आकलन। दोस्तों आज के एपिसोड में हम चर्चा करेंगे मूंगफली। दोस्तों खबर निकल के आ रही है कि यूपी बंगाल में साइक्लोन के असर से और गुजरात में भारी बरसात होने से मूंगफली की अब शॉर्टेज पैदा हो सकती है, जिसके कारण गुजरात में मूंगफली का भाव प्रति प्रति किलो बढ़कर सौ रुपये हुआ और उस फिलहाल कुछ गिरावट के साथ ये पचानवे अठानवे रुपये का भाव चल रहा है। गुजरात में गर्मी की मूंगफली का अधिकांश फसल पूरी हो चुकी है और स्टॉकिस्ट और व्यापारियों के पास सात से आठ लाख बोरी का स्टॉक होने का अनुमान लगाया जा रहा है। यूपी में 35 से 40 प्रतिशत फसल निकलने के समाचार हैं और 60 प्रतिशत फसल आना बाकी है। यूपी में भी बरसात से मूंगफली की फसल को नुकसान होने से अब जो मूंगफली आएगी उसमें 50 से 60 प्रतिशत क्रशिंग में जाएगी और बंगाल की फसल अब 20 प्रतिशत आनी भी बाकी है। यूपी से 70 से 80 लाख बोरी मूंगफली मार्केट आने का अनुमान लगाया जा रहा है। नई मूंगफली की आवक सितंबर के तीसरे और या चौथे सप्ताह तक आने का अनुमान है और नई मूंगफली की आवक शुरू होने से पहले दो महीने डोमेस्टिक मार्केट के अंदर अच्छी डिमांड रह सकती है। एक तो त्योहारी सीजन कह सकते हैं और दो सावन की वजह से, क्योंकि जन्माष्टमी अधिक महीने अधिक माह का त्यौहार का भी दो महीने के दौरान है। मूंगफली के दाना का भाव होने से यद्यपि निर्यात में डिमांड कम है, लेकिन घरेलू मार्केट में मूंगफली की डिमांड लगातार अच्छी बताई जा रही है। इसके सामने मूंगफली दाने की यूनिटें मूंगफली कम मिलने से कम ही लगभग 10 प्रतिशत यूनिट ही चालू रहने के खबर मिल रही है। <clears throat> दोस्तों जहां तक अंतर्राष्ट्रीय बाजार की बात है, मूंगफली तेल में फिलहाल चीन के साथ व्यापार कम होता है। गौरतलब है कि चीन के साथ जैसे ही निर्यात डिमांड निकलती है, मूंगफली के दाम और मूंगफली तेल के दाम आकाश छूने लगते हैं। लेकिन इस समय चाइना की डिमांड कम है, क्योंकि लोकल डिमांड बने अच्छी होने से, लेकिन निर्यात का व्यापार नहीं होने की वजह से मूंगफली के अंदर बड़ी तेज़ी के का लोग इंतजार कर रहे हैं। इसके अलावा चीन दो percent free fat acid F F A A की क्वालिटी का माल चाहता है, जो यहाँ और चीन के लिए मूंगफली तेल प्रति टन 2000 का भाव बताया जा रहा है इंडिया मार्केट में। और पहले ये 1950 से 1975 डॉलर पे था, अब ये 2000 की बात हो रही है। चीन की जहाँ तक फसल का सवाल है, वहाँ पर कम होने की चर्चा आ रही है तथा भारी बरसात के कारण कुछ क्षेत्र में मूंगफली की फसल को नुकसान भी हुआ है। लेकिन चीन के बारे में कुछ भी कहना एक आसान नहीं होता है, क्योंकि क्योंकि चीनी फसल, चीनी एग्रो की फसलों का जानकारियाँ बहुत मुश्किल से बाहर आती है। चीन में आगामी दो से तीन सप्ताह मार्केट में नई मूंगफली शुरू होगी और उसके बाद ही फसल का वास्तविक अनुमान लगाया जा सकेगा। मूंगफली तेल फिलहाल डिमांड निर्यात में कम है क्योंकि इंटरनेशनल मार्केट में भारतीय मूंगफली का दाना सबसे ऊंचा बताया जा रहा है। दूसरे देशों में मूंगफली दाने की सप्लाई पर्याप्त नहीं है और फिलहाल उत्तर गुजरात से टीजे पचास साठ काउंट का ऑफर 1560 से 1600 डॉलर और 80 से 90 काउंट का भाव 1500 से 1520 डॉलर है। यूपी के जावा 50 से 60 काउंट का भाव 1550 से 1560 डॉलर का है। ब्राज़ील अर्जेंटीना की मूंगफली का दाना का ऑफर भारत की तुलना में लगभग 50 से 100 डॉलर नीचा है, लेकिन ब्राज़ील अर्जेंटीना की मूंगफली अगस्त तक शिपमेंट फुल बुक होने के कारण वहां से सप्लाई नहीं अवेलेबल है। दूसरी ओर अफ्रीकन देश भी मूंगफली दाने के भाव भारत से 200 से 250 डॉलर कम है, लेकिन प्रत्येक अफ्रीकन देश में शिपमेंट की समस्या होने से वहाँ से भी कुछ विश्वास रूप से नहीं कहा जा सकता। घरेलू डिमांड का सपोर्ट भारतीय मूंगफली तेल और मूंगफली दानों को अच्छा है और यही वजह है कि त्योहारी की डिमांड होने से दो महीना शुरू होने में मूंगफली और मूंगफली तेल में कोई बड़ी गिरावट की संभावनाएं नज़र नहीं आ रही है। तो दोस्तों, हम लगातार अपडेट और विश्लेषण आप तक मूंगफली हो, सोयाबीन हो, सरसों हो, पाम तेल हो, सूरजमुखी तेल हो, खाद्य तेलों पर लगातार हम आपको अपडेट देते हैं। याद कीजिए हमारा जून महीने के प्रथम सप्ताह पे खाद्य तेलों में तेजी का अग्रिम विश्लेषण, सोया तेल हो, सूरजमुखी तेल हो, पाम तेल हो या फिर सरसों तेल, मूंगफली तेल, इन सभी खाद्य तेलों में पिछले लगभग 50 दिनों में शानदार तेजी बनी है। दोस्तों, यदि आप खाद्य तेलों के व्यापारी हैं, विश्लेषक हैं, स्टॉकिस्ट हैं या फिर मिलर्स हैं, हमारी विशेष रिपोर्ट्स एडिबल ऑयल्स के ऊपर आप प्राप्त कर सकते हैं। नंबर स्क्रीन पे दिया गया है। All the very best, good luck, happy trading.